Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 2nd of February 2022. तो गाइस आज है तारीख 2 फरवरी 2022 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu complete newspaper को। The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है गल्फ ऑफ रेगा को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर हैं, जिन्होंने संविधान को बनाया है, उनका जो माइंड है वो किस चीज़ के अंदर रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर आता है। Option A the preamble, option B the fundamental rights, option C the DPSP मतलब directive principles of state policy, या फिर option D the fundamental duties. तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी लोगों को इसके अंदर पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है। नीचे का मतलब यह है कि आपको इसी पीडीएफ में ये आंसर मिल जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो डाउनलोड करना, यहाँ पर आप लोग क्लिक करोगे इस येलो वाले पोर्शन के ऊपर तो ये अपना आप पॉपअप होगा और उसके बाद आप लोग को यहाँ पर आंसर मिल जाने वाला है नीचे की साइड, ठीक है। बट देखो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि ये जो येलो बॉक्सेस को ओपन कैसे करें, तो इसका सोल्यूशन भी मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में दे दूंगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। ये हमारा सबसे पहला आर्टिकल, तो कहोगे ये आर्टिकल कहाँ पर है? देखो यही आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है। आज का जो न्यूज़पेपर है वो बजट 2022-23 से भरा पड़ा है, मतलब पूरे बजट को पूरे न्यूज़पेपर के अंदर कवर कर दिया गया छोटे-छोटे पोर्शंस के अंदर। तो मैं भी आप लोगों को एक ओवरव्यू दूंगा न्यूज़पेपर का, चलो मैं आपको ओवरव्यू देता हूँ, ठीक है। जैसा आप लोगों ने पेज नंबर वन देखा, ये पूरा बजट को लेकर चर्चा करता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे सेकंड पेज, ठीक है, पूरा बजट से भरा पड़ा है। थर्ड पेज पूरा बजट से भरा पड़ा है। उसके बाद यहाँ पर फोर्थ पेज पूरा यहाँ पर बजट का रिगार्डिंग देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद फिफ्थ पेज, ये भी यहाँ पर बजट से भरा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर सिक्स्थ पेज पूरा बजट से भरा हुआ है। फिर उसके बाद एग्रीकल्चर को लेकर बजट के अंदर क्या क्या बोला गया, मतलब सारी बातें यहाँ पर बजट के रिगार्डिंग बताई गई हैं। पूरा बजट समझा दिया गया पूरे न्यूज़पेपर के अंदर।
हम लोगों ने बजट के ऊपर कोई वीडियो बनाया नहीं है। अब देखो आप लोगों को ये बजट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन चुका है, ठीक है। तो चलो मैं आप लोगों को समझाता हूँ पूरे बजट के अंदर आखिरकार क्या-क्या बोला गया है। मैं ओरिजिनल बजट अपने सामने खोल कर बैठा हूँ, उस ओरिजिनल बजट पे से मैं आप लोग को सारी बातें बताने वाला हूँ कि एग्जैक्टली क्या-क्या बजट के अंदर मेंशनड है। फिर मैं आप लोग को बताऊँगा भी आप लोगों को वो कहाँ-कहाँ से पढ़ना है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल आप लोग थोड़ी देर सुनते हुए चलना, लगभग हम लोग 15-20 मिनट लेंगे पूरे बजट को समझने के लिए। अच्छे से हाईलाइट सारी दे-, चार सारी चीज़ें देखेंगे जो कि सब न्यूज़पेपर के अंदर भी कवर है, ठीक है। तो थोड़ा सा टाइम लूँगा, बट आप लोग अभी सुनना अच्छे से, अभी आपको थोड़ा सा सुनना है, कहीं देखना नहीं है, अभी सुनते रहना आराम से, ठीक है। पहले तो हम लोग चीज़ों को काफ़ी बेसिक से कवर करने वाले हैं। आप लोग यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे बजट कैसे आता है, ठीक है। ऐसे आप लोगों ने देखा होगा, ये रेड क्लॉथ के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ये बजट हम लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। अब पहले क्या ऐसे आता था, तो ऐसा नहीं है। देखो पहले जो ये बजट है एक ब्रीफ केस के अंदर आया करता था, ठीक है। बहुत लंबे समय तक ब्रीफ केस में ये बजट प्रस्तुत किया जाता था, ठीक है। प्रणब मुखर्जी ने यहाँ पर ये पूरा ट्रेंड है इसको बदल दिया था, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर ब्रीफ केस बंद हुआ और यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से इस बजट को प्रस्तुत किया जाता है। ये आपने बेसिक समझा। अब उसके बाद बजट के बारे में एक दो बातें और जानो, बहुत बेसिक सी हैं, चाहो तो नोट डाउन कर लेना क्योंकि बहुत ये फैक्ट्स हैं, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लोगे तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा रहने वाला है। देखो हुआ क्या था, 1955 अगर हम लोग हिंदी में बोले तो 1955 तक जो बजट है वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में ही आता था, इंग्लिश में ही यहाँ पर छपता था। 1956 में हिंदी में भी यहाँ पर बजट आने लगा है। ये इसके कुछ फैक्ट्स हैं, विकीपीडिया पर मेंशनड है, हर जगह पर मेंशनड है, मैं वहाँ से देखकर आप लोगों को बता रहा हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर और क्या क्या बताया गया, देखो पहले तो बजट है लगभग 1999 के आसपास जो ये बजट है वो लगभग शाम 5 बजे तक आता था। उसके बाद 1999 में आप कह सकते हो ये हुआ क्या था, 1999 से ही यहाँ पर चीज़ें बदल गई थी। सुबह 11 बजे से यहाँ पर ये बजट आने लगता है, मतलब सुबह 11 बजे इस बजट को प्रस्तुत कर दिया जाता है। ये चीज़ें न्यूज़पेपर के अंदर मेंशनड है, कहाँ पर मेंशनड है अभी मैं आप लोग को लेकर चलूँगा। फिलहाल मैं एक फ्लो के साथ पढ़ा रहा हूँ, थोड़े से बेसिक्स, फिर उसके बाद हम लोग बजट के बारे में पढ़ेंगे ताकि आप चीज़ों को अच्छे से कनेक्ट कर सको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी आता है कि अच्छा पहली, अ, महिला कौन है जिन्होंने यहाँ पर बजट को पेश किया है। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हो कि जो पहली बार महिला जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं जिन्होंने बजट पेश किया था वो यहाँ पर इंदिरा गांधी जी बनी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर ये देखें कौन से फाइनेंस मिनिस्टर है जिन्होंने सबसे ज़्यादा यहाँ पर बजट को पेश किया है, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे मोरारजी देसाई जी। इन्होंने लगभग 10 बार बजट को पेश किया है, तो यहाँ पर ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। ये कुछ यहाँ पर फैक्ट्स हो गए, ये आपने फैक्ट्स पढ़ लिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको मतलब काफ़ी सारे एग्जामिनेशन में ये हेल्प करेंगे। नाउ अब बात करते हैं हम लोग अपने बजट की। जैसे ही आप लोग गूगल पर जाओगे, टाइप करोगे ना बजट 2022, आपको बहुत सारे मीम्स मिलने वाले हैं, ठीक है, बहुत सारे मीम्स मिलेंगे। मिडिल मिडिल क्लास को लेकर मीम्स वगैरह बनाए गए हैं और वो मीम्स यहाँ पर ट्रेंड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखो बहुत सारे लोगों का कहना है कि यहाँ पर ये जो बजट है बेसिकली इसका कोई भी यहाँ पर एक तरीके से फ़ायदा देखने को मिलेगा नहीं मिडिल क्लास फैमिलीज़ को, क्योंकि टैक्स के अंदर खासकर जो ये इनकम टैक्स के अंदर कोई भी रिलीफ मिला नहीं है, उसके अंदर कोई भी छूट मिली नहीं है, ऐसा यहाँ पर कहना है। तो उसको भी हम लोग एक एक करके डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। तो फिर उसके बाद यहाँ पर इसी प्रकार के मीम आप लोगों को लगातार देखने को मिलेंगे। अगर हम लोग बजट के बारे में बात करें तो देखो बजट के अंदर बताया गया जो हमारी इंडियन इकॉनमी है वो 2022-23 के अंदर 9.27 प्रतिशत से यहाँ पर ग्रो होने वाली है। कितने? 9.27 परसेंट से ग्रो होगी, ऐसा यहाँ पर हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। कौन से साल में? साल 2022-23 के अंदर। इस बजट के अंदर देखो फोकस किया गया है डेवलपमेंट के ऊपर। आप लोग ध्यान रखना, मैं आपको अभी ओरिजिनल बजट पर भी लेकर चलूँगा तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पहला पॉइंट यहाँ पर डेवलपमेंट के ऊपर है, विकास के ऊपर ध्यान रखने के लिए बोला गया है। तो मतलब हम लोग डेवलपमेंट के ऊपर पूरी तरह से फोकस कर रहे हैं, प्रोडक्टिविटी के ऊपर फोकस कर रहे हैं, एनर्जी के ऊपर फोकस कर रहे हैं, क्लाइमेट एक्शन के ऊपर फोकस कर रहे हैं और डिजिटलाइजेशन के ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो ये चार पाँच चीज़ें हैं जो कि अब की बार के बजट के अंदर सबसे ज़्यादा फोकस में रहा है, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को पहला पॉइंट बता दिया, चाहो तो आप लोग नोट डाउन कर लेना, मतलब एक एक पॉइंट में लिख लेना कि India की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है हम लोग यहाँ पर अंदाज़ा लगा रहे हैं, एस्टिमेशन ले रहे हैं 9.2 परसेंट का यहाँ पर ये ग्रोथ देखने को मिलने वाला है। अब एक क्वेश्चन होगा कि सर बजट के अंदर पैसा कितना लगाया जाने वाला है, मतलब कितना पैसा अनाउंस किया गया टोटल। तो बजट का जो एस्टिमेशन है वो यहाँ पर बोला गया है 39.45 लाख करोड़ रुपीस 2022-23 के अंदर खर्चे जाएंगे अलग अलग सेक्टर्स के अंदर, ध्यान रखना। अप्रोक्स आप समझ सकते हो 40 लाख करोड़ रुपए यहाँ पर इस बजट का एक एस्टिमेशन है 2022-23 के अंदर ये टोटल पैसा खर्चे जाने वाला है, ठीक है। तो इसके बारे में ध्यान रख लेना। अब उसके बाद यहाँ पर देखो और क्या बताया गया, एक चीज़ यहाँ पर ये देखनी होगी कि ये जो 40 करोड़ मतलब 40 लाख करोड़ रुपए लगाने वाले हैं, क्या गवर्नमेंट के पास ये सारा पैसा रखा हुआ है? तो ऐसा नहीं है गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं रखा हुआ। यहाँ पे काफ़ी सारा आप देख पाओगे फिस्कल डेफिसिट भी देखने को मिलने वाला है। फिस्कल डेफिसिट यहाँ पर 6.4 परसेंट से आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा। और मतलब कि आप कह सकते हो कि जो पैसा है वो कुछ पैसा रिसीव किया जाएगा, कुछ पैसा यहाँ पर और तरीके से बोरो वगैरह करने वाले हैं। लगभग 14.95 लाख आप कह सकते हो अप्रॉक्स 15 लाख करोड़ रुपए यहाँ पर बोरो वगैरह किया जाएगा, ठीक है। अब बोरो कैसे किया जाएगा? बॉन्ड जारी करेगी सरकार। क्या जारी करेगी? बॉन्ड। आपको पता है यहाँ पर सरकार क्या करेगी? बॉन्ड जारी करेगी, लोग जो है उस बॉन्ड को खरीदेंगे। अब बॉन्ड खरीदेंगे तो यहाँ पर आप कह सकते हो सरकार को एक तरीके से गवर्नमेंट में इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। सरकार को पैसा देंगे तो मतलब सरकार बॉन्ड जारी करके काफ़ी सारा पैसा उठाने वाली है, तो आप लोग को ये ध्यान रखना है, ठीक है। काफ़ी सारा पैसा यहाँ पर बोरो किया जाएगा ऐसा बताया गया है, और वो बॉन्ड के ज़रिए, इसको मैं बार बार बोल रहा हूँ बॉन्ड के ज़रिए, तो इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है। तो लगभग 15 15 लाख करोड़ रुपीस यहाँ पर आप कह सकते हो कि इस बॉन्ड के जरिए उठाने वाली है गवर्नमेंट पैसा आने वाले टाइम पर। तो आप आने वाले टाइम पर इस बॉन्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट वगैरह भी कर सकते हो, ठीक है। बॉन्ड के अंदर यहाँ पर पैसा लगाया जा सकता है, जिसमें यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट यहाँ पर इंटरेस्ट वगैरह देती रहेगी जो भी यहाँ पर इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई बजट के रिगार्डिंग। मैं आपको सारी बातें दिखाऊंगा कहाँ कहाँ पर लिखी हुई है। अभी फिलहाल आप लोग आराम से सुनते हुए चलो कि क्या क्या यहाँ पर बोला गया, क्योंकि मैंने ओरिजिनल बजट पकड़ रखा है तो मैं उसमें से आप लोग को सारी बातें बता रहा हूँ। तो अब यहाँ पर स्टार्ट करते हैं और भी बातों की। अभी आप लोगों ने डिस्कस करा, हम लोगों ने डिस्कस किया किस चीज़ को लेकर कि हम लोग काफ़ी सारा पैसा लगाने वाले हैं, कितना अमाउंट लगाने वाले हैं वो भी आपको पता चला। नाउ अब यहाँ पर बोला गया जो ये बजट एस्टिमेट है इसमें से लगभग 10.68 लाख करोड़ रुपीस जो यहाँ पर हैं ये 2022-23 के अंदर खर्चे जाएंगे। ये आप कह सकते हो कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर रखने वाले हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब होता है पैसा खर्चा जाएगा एसेट्स को जनरेट करने के लिए, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इतना पैसा खर्चने वाले हैं, मतलब जो 40 लाख करोड़ हुआ उसमें से आप कह सकते हो ये 10 लाख करोड़, लगभग 10.68 लाख करोड़ रुपीस कहाँ पे चले गए, कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर हो गए। वहाँ पर आप कह सकते हो कि पैसा खर्चा जाएगा, एक्सपेंडिचर्स को किया जाएगा, एसेट्स को बनाया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बताया गया, ठीक है। ये बात हुई, 10 लाख करोड़ यहाँ पे हो गए। फिर उसमें से 1 लाख करोड़ रुपए और निकाल दिए गए स्टेट्स के लिए, राज्य सरकारों के लिए। क्यों निकाले गए? क्योंकि राज्य सरकारों को यहाँ पर आप कह सकते हो कि कुछ कंपनसेशन के तौर पर हम लोग देने वाले हैं, मतलब कंपनसेशन भी तो नहीं कह सकते, आप लोग कह सकते हो लोन दे रहे हैं, ठीक है। स्टेट्स को लगभग 1 लाख करोड़ रुपए लोन दिया जाएगा और वो 50 साल के लिए दे दिया गया, इंटरेस्ट फ्री लोन है, आराम से यहाँ पर चुकाना, ठीक है। तो मतलब कि स्टेट्स को एक तरीके से पैसा दे ही दिया गया, आप लोग यहाँ पर इस पैसे का इस्तेमाल करो, आप यहाँ पर अपने यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करो। तो ये पैसा इस प्रकार से एलोकेट किया गया है, ठीक है। जो 10.68 लाख करोड़ है वो कहाँ पर खर्चा जा रहा है, वो खर्चा जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, और 1 लाख करोड़ रुपए राज्यों के अंदर दे दिया गया कि आप लोग यहाँ पर अपने अंदर डेवलपमेंट करने के ऊपर फोकस करो, ठीक है। अब क्वेश्चन यह है कि सरकार पैसा कैसे कमाएगी, क्योंकि ये पैसा कुछ सरकार के पास आएगा भी तो। देखो सरकार तो कुछ पैसा बॉन्ड जारी करके कमाने वाली है, फिर कुछ पैसा यहाँ पर टैक्स के थ्रू आने वाला है, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है सरकार की जो मेन इनकम है वो टैक्स के माध्यम से ही होती है। टैक्स के अंदर आता है इनकम टैक्स, इनकम टैक्स से सरकार सबसे ज़्यादा पैसा कमाती है। उसके बाद यहाँ पर इनकम टैक्स के अलावा union excise duty, corporate tax, GST, customs, non tax revenue, ये सारे टैक्स रेवेन्यू भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं गवर्नमेंट के, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है इनकम टैक्स की, तो देखो इनकम टैक्स के अंदर लोग सोच रहे थे कि छूट मिलेगी अभी, है ना, कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी परेशानी हुई है तो लोगों को छूट मिलेगी, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है। इनकम टैक्स के अंदर कोई भी रिलीफ मिला नहीं है, ऐसा आप लोग देख पाओगे, जिसकी वजह से थोड़ा सा ये बजट मतलब नेगेटिव वे में भी देखा जा रहा है। हालांकि इस बजट के आप देख पाओगे बहुत सारे पॉजिटिव साइड्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। क्लियर हुआ?
अब आता है एक और मेन पॉइंट, बहुत मेन पॉइंट है, बजट 2022 यहाँ पर इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया है। सरकार 30% टैक्स और टीडीएस काटेगी क्रिप्टो एसेट्स के ऊपर, मतलब जो भी क्रिप्टो करेंसी के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, अब क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट किया, बिटकॉइन वगैरह में कहीं पर भी इन्वेस्ट किया, बिटकॉइन वगैरह काफ़ी बार बता चुका हूँ मैं आप लोगों को क्या होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा पर्पज़ ये नहीं है कि हम लोग ये भी बातें जानें, ठीक है, अभी हम लोग बजट को समझ रहे हैं। तो जो क्रिप्टो यहाँ पर एसेट्स हो गए, जो भी हमारी बिटकॉइंस हो गई, इनके अंदर लोगों ने मतलब आपका बिटकॉइन वगैरह बहुत सारी चीज़ आती है इसके अंदर। तो जिन भी लोगों ने यहाँ पर इसके अंदर इन्वेस्ट किया है, इन्वेस्ट करने के बाद जिन्होंने भी प्रॉफिट कमाया है, तो उस पर तीस परसेंट टैक्स तो सरकार लेगी, थर्टी परसेंट टैक्स लेगी और यहाँ पर टीडीएस भी काटने वाली। तो आप कह सकते हो कि मतलब कि जिन्होंने भी इन्वेस्टमेंट किया होगा, जिन्होंने भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट कमाया होगा, तो मतलब उनको तो मतलब काफ़ी सारा नुकसान लग रहा होगा अपना, ऐसा आज के टाइम पर ये देखने को मिलेगा। तो अच्छा, ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि सरकार यहाँ पर क्रिप्टो को रोकना चाहती है, मतलब गवर्नमेंट यहाँ पर एक तरीके से क्रिप्टो में इतनी इंटरेस्ट नहीं है, आपको पता है पहले भी। तो इसको यहाँ पर बेसिकली रोकने के ऊपर फोकस किया गया है कि भाई तीस परसेंट हम लोग अब टैक्स काटेंगे आप लोग क्रिप्टो एसेट्स के ऊपर, जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है तीस परसेंट टैक्स सरकार को देगा और कुछ टीडीएस भी यहाँ पर कटवाएगा। क्लियर हुआ? ये आप लोगों को अच्छे से सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं, और क्या क्या बोला गया, अब आप लोगों ने क्या क्या समझा। देखो मैं फिर से पॉइंट के ऊपर लेकर चलता हूँ, ऐसे समझने में आपको रिवाइज भी हो जाएगा, ठीक है। अभी हम लोगों ने देखा कितना अनाउंसमेंट किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट कितना खर्चेगी, ten point six eight lakh crore. वापिस बाप उसके बाद यहाँ पर जो एक लाख करोड़ है वो स्टेट्स को दिया जाएगा। फिर उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया कि टैक्स यहाँ पर जो इनकम टैक्स है उसके ऊपर कोई छूट नहीं मिली है। फिर उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया जो बजट है बेसिकली वो उसमें यहाँ पे बताया गया जो क्रिप्टो है उसके ऊपर भी काफ़ी सारा पैसा यहाँ पर आप कह सकते हो कि टैक्स के तौर पर काटा जाएगा। अब आते हैं डिफेंस के मामले में, जो हमारा डिफेंस प्रोक्योरमेंट है उसमें हम कितना पैसा खर्चने वाले हैं, तो इसके अंदर एक बिग बूस्ट देखने को मिला है, ठीक है। तो इसके अंदर काफ़ी सारा पैसा यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। ऐसा बताया गया कि जो ओवरऑल डिफेंस बजट होने वाला है, जो भी हम लोग अपने डिफेंस के ऊपर खर्चेंगे पैसा 2022-23 के अंदर, वो लगभग 5.25 लाख करोड़ रुपीस होने वाला है। तो ये यहाँ पर बताया गया, पिछले साल के कंपैरिजन में ये थोड़ा सा ज़्यादा है, आप लोग को ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ। देन उसके बाद यहाँ पर डिफेंस का मामला आपको क्लियर हो चुका है। डिफेंस के मामले के साथ साथ यहाँ पर क्या होगा, जो छोटी छोटी प्राइवेट कंपनीज है खासकर डिफेंस सेक्टर के अंदर, उनको भी एक बहुत बड़ा रोल दिया गया है। तो प्राइवेट कंपनीज़ को एक बहुत बड़ा रोल मिल चुका है डिफेंस सेक्टर के अंदर। पहले यहाँ पर प्राइवेट कंपनीज़ के लिए कोई भी इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ रहा नहीं करती थी, अब डिफेंस सेक्टर के अंदर प्राइवेट कंपनीज़ भी निकल कर आएंगी, बाकी डीआरडीओ वगैरह तो है ही। तो अब यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की मैंने आपको बताया कितना अमाउंट खर्चा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है ग्रीन बॉन्ड। ग्रीन बॉन्ड यहाँ पर सरकार जारी करेगी, ये बॉन्ड देगी, इसके बदले में सरकार का पास पैसा आएगा और देन उसके बाद इन पैसे को लगाया जाएगा क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए, जो भी आज के टाइम पर पोल्यूशन वगैरह है उसको टैकल करने के लिए सोलर पैनल्स हम लोग अपने कंट्री के अंदर इंडिजीनियसली उसको बनाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के ऊपर काम करने वाले हैं जिससे हम लोग पोल्यूशन को कम करेंगे। तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप कौन सा है, ग्रीन बॉन्ड का। अब कितने ग्रीन बॉन्ड जारी किए जाएंगे, कितना पैसा लिया जाएगा, वो यहाँ पर मैंशन नहीं है, बस खाली ध्यान रख सकते हो, हाँ बिल्कुल ग्रीन बॉन्ड भी ये जारी करा जाएगा।
आगे आते हैं, ये आप लोगों ने क्लियर किया। अब उसके बाद यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर लगभग 19,500 crore rupees as a production linked incentive scheme के तौर पर भी जारी करने वाले हैं। यहाँ पर आप कह सकते हो पीएलआई स्कीम के अंदर ये पैसा दिया जाएगा, खासकर सोलर जो हमारे फोटोवोल्टिक सेल्स होते हैं उनके लिए, सोलर पैनल्स के लिए, सोलर मॉड्यूल्स के लिए भी यहाँ पर हम लोग काफ़ी पैसा खर्चने वाले हैं पीएलआई स्कीम के तौर पर। मतलब कि हम लोग आप कह सकते हो सोलर पैनल्स को अपने कंट्री के अंदर प्रोडक्शन के तौर पर, मैन्युफैक्चरिंग के तौर पर उसको बढ़ाने वाले हैं। क्लियर हुआ। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है, मैं जहाँ जहाँ पर दूसरा दूसरा पॉइंट आ रहा है मैं आप, आपको नेक्स्ट पॉइंट बता रहा हूँ, ठीक है। अब जो अगला पॉइंट है वहाँ पे फोकस किया गया है एग्रीकल्चर सेक्टर और एनवायरनमेंट को लेकर। जो केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट है, मैंने काफ़ी बार आप लोगों को पढ़ा रखा है केन बेतवा के बारे में। जो केन यहाँ पर बेतवा नदी है यमुना की, आपको यहाँ पर ट्रिब्यूटरीज देखने को मिलेंगी। इन दोनों नदियों को जोड़ा जाएगा एक कैनाल के माध्यम से, एक नाले के माध्यम से आप कह सकते हो, एक दोनों नदियों को जोड़ दिया जाएगा, जिससे लगभग 9 लाख का किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। बहुत सारा यहाँ पर फ़ायदा देखने को मिलेगा, ऐसा यहाँ पे बताया जाता है। तो Ken Betwa river linking project के लिए 44,605 करोड़ रुपीस यहाँ पर खर्चने के बारे में चर्चा की गई है। तो इसमें यहाँ पर इस प्रोजेक्ट के ऊपर स्पेसिफिकली फोकस किया गया है, तो आप लोग इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखना, क्योंकि ये प्रोजेक्ट फार्मर्स के लिए काफ़ी अच्छा है। प्लस उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारा आप कह सकते हो ये इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जनरेट करने में भी मदद करेगा। ये बातें हो गई। अब next point, border village. Border village का मतलब है जो हमारे बॉर्डर्स है वहाँ पर विलेजेस को बनाया जाएगा, वहाँ पर पॉपुलेशन को आगे डेवलप किया जाएगा, क्योंकि अभी तक आप देख पाओगे जो ज़्यादातर बॉर्डर्स हैं वहाँ पर प्रॉपर विलेजेस कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा नहीं। तो अब यहाँ पर विलेजेस बनाए जाएंगे जिससे कि हम लोग एक बॉर्डर तक अपनी प्रॉपर कनेक्टिविटी रख सकें। तो ये भी यहाँ पर इसी डिफेंस के अंदर समझाया गया, ठीक है। तो घबराओ मत, सिर्फ सुनते रहना। आप I hope आप लोग को एक एक बात क्लियर हो रही है, मतलब बहुत सिंपल शब्दों में बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें क्लियर ही हो रही होंगी। आगे मैं आपको बता दूंगा कहाँ कहाँ पर मेंशन है, आपके पास ये सारी चीज़ें लिखित में भी आ जाएंगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ओरिजिनल बजट से समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर यह है, साल 2022 के अंदर बताया गया कि लगभग यहाँ पर जो पोस्ट ऑफिस हैं उनको भी बढ़ाने वाले हैं, ठीक है। पोस्ट ऑफिस की अगर हम लोग बात करें तो इनको कोर बैंकिंग सिस्टम के अंदर लेकर आया जाएगा। पोस्ट ऑफिस को यहाँ पर काफ़ी हद तक एक बढ़ावा मिलने वाला है। उसके बाद अगला पॉइंट, अगला पॉइंट में पर्वतमाला प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा की गई है। पर्वतमाला प्रोजेक्ट का मतलब नाम से समझ में आ रहा है पर्वत, है ना, तो माउंटेन्स के बारे में चर्चा हो रही है। जो पहाड़ हैं, पहाड़ में रोपवेज चलाए जाएंगे। आठ रोपवे के प्रोजेक्ट लगाए जा रहे हैं। रोपवे मतलब जैसे आप लोगों ने लिफ्ट वगैरह देखी होगी, इस प्रकार से रोप होता है और यहाँ पर इसके अंदर एक कैबिन बना हुआ होता है और ये इस तार पर ऊपर से नीचे यहाँ पर ये चलता है, ठीक है। एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक यहाँ पर ये रोपवे काम करता है। तो ये भी यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं। आठ रोपवेज लगभग बनाएंगे, साठ किलोमीटर लेंथ के ये रोपवेज बनाए जाने वाले हैं पर्वतमाला के अंदर। क्लियर हुआ।
उसके बाद एग्रीकल्चर का मामला मैंने आपको बता दिया। एग्रीकल्चर के अंदर काफ़ी सारा पैसा यहाँ पर बताया जा रहा है कि हम लोग अनाउंस कर चुके हैं। केन बेतवा के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया, ये क्योंकि पॉइंट्स वापस से मेंशनड है। अब उसके बाद एक पॉइंट आता है गिफ्ट आईएफएससी करके। ये जो गिफ्ट सिटी है इसका एस्टेब्लिशमेंट हो रहा है गुजरात के अंदर, तो ये कुछ खास पॉइंट नहीं है, लेकिन आप लोग ज़रूर एक बार ध्यान ज़रूर रख सकते हो। देन उसके बाद यहाँ पर एट द लास्ट अगर हम लोग बात करें, बजट 2022 ने यहाँ पर बताया, या फिर हमारा जो इकोनॉमिक सर्वे आया था उसने ये भी बताया था कि जो India के पास आज के टाइम पर यूनिकॉर्न है, यूनिकॉर्न मतलब एक ऐसे स्टार्टअप जिनका जो अमाउंट है वो लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो जिनकी जो वैल्यू है वो लगभग वो वन बिलियन डॉलर से ज़्यादा देख, देखने को मिलेगी। तो ऐसे यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो ये यूनिकॉर्न है वो 83 हो चुके हैं India के अंदर, जिनकी वैल्यू लगभग 278 बिलियन डॉलर्स की हो चुकी है। तो अगेन यहाँ पर भी आप देख पाओगे India के पास एक ज़्यादा मतलब बड़ी पावर आ चुकी है इस इसके सेक्टर के अंदर, खासकर यूनिकॉर्न के मामले में। आई होप आप लोग को ये सारी बातें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। ये हमारा बजट का है पूरा का पूरा आप कह सकते हो कि एनालिसिस है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनके बारे में चर्चा आज हो रही है, ठीक है, और आने वाले टाइम पर होती रहेगी, एडिटोरियल्स में इनको कवर किया जाता रहेगा। तो इसी वजह से यहाँ पर इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। चलो मैं आप लोग को एक बार यहाँ पर पूरे बजट को वापस से घुमाता हूँ। वर्चुअल एसेट के ऊपर यहाँ पर टैक्स काटा जाएगा, मैंने आपको बता दिया क्रिप्टो के ऊपर टैक्स काटा जाएगा, ये चीज़ यहाँ पर मैंशन करी गई। उसके बाद यहाँ पर आ, मैंने आप लोग को बता दिया बजट जो वर्ड है वो कहाँ से निकल कर आया है, बुगेट वर्ड से निकल कर आया है, वो भी आप लोग को पता चल चुका है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर टैक्स स्लैब्स के अंदर मैंने आपको बताया कोई भी रिलीफ नहीं है, कोई भी छूट यहाँ पर आप देख पाओगे टैक्स के अंदर मिला नहीं है, है ना। उसके बाद एक पॉइंट ये है, कोई वैसा पॉइंट नहीं है। गिफ्ट सिटी के बारे में मैंने आप लोगों को बताया कि गुजरात के अंदर जो गिफ्ट सिटी है उसके ऊपर भी स्पेसिफिकली हम लोग फोकस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप देख पाओगे खासकर एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर यहाँ पर बनाया जाएगा गुजरात के अंदर, उसको आगे और प्रमोट करने के बारे में चर्चा की जा रही है। उसके बाद और क्या क्या है यहाँ पर आप देख पाओगे, टैक्स के ऊपर बार बार चर्चा की जा रही है और टैक्स के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफ़ी सारा फोकस हम लोग करने वाले हैं, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। अब जो निवेश वगैरह है वो स्टॉक मार्केट और इधर म्यूचुअल फंड्स और इन सब में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि क्रिप्टो के ऊपर काफ़ी सारा आप देख पाओगे टैक्स लगा दिया गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर और क्या क्या है, मैंने आपको बताया डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर फोकस किया गया, काफ़ी सारी चीज़ों पर पीएलआई स्कीम को लेकर आया गया, और जो डिफेंस बजट है उसके ऊपर पैसा खर्च जाएगा, रिसर्च और डेवलपमेंट के ऊपर काम किया जाएगा, ये हम लोगों ने डिस्कस किया। डीआरडीओ के लिए यहाँ पर जो डिफेंस के लिए अलग से पैसा खर्चने वाले हैं, हाँ ये एक अलग से पॉइंट था जो कि बजट में मेंशन नहीं है, इस वजह से मैंने हाईलाइट भी कर दिया। जो टेक्सटाइल सेक्टर है, ठीक है, जो हमारा कपड़ा उद्योग है, उसके लिए भी लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो काफ़ी सारा पैसा अनाउंस किया गया है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। लगभग यहाँ पर एट पॉइंट वन परसेंट से इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। कोई लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो twelve twelve thousand three hundred and eighty two crore rupees यहाँ पर टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर ये पैसा खर्च जाएगा आने वाले साल के अंदर, ये यहाँ पर बताया गया।
उसके बाद और क्या क्या है यहाँ पर, आ, हाँ एक चीज़ और है, वो ये है कि हम लोग काफ़ी सारा पैसा अफ़गानिस्तान को भी देने वाले हैं, ठीक है, और अफ़गानिस्तान के साथ साथ अलग अलग देशों को भी देने वाले हैं, क्योंकि देखो इसी बजट के अंदर वो पैसा अनाउंस किया जाता है। अब ये कोई देखो वो नहीं है जैसे हम लोग लोन वगैरह देते हैं, वो लोन नहीं है ये, ये क्या है, ये होता है यहाँ पर एक असिस्टेंस। आप लोगों को पता होगा कुछ असिस्टेंस वगैरह दिए जाते हैं, तो किस किस देश को कितना कितना असिस्टेंस दिया जाएगा वो भी यहाँ पर इसके अंदर मेंशनड है, ठीक है। तो अफगानिस्तान को यहाँ पर काफ़ी सारा पैसा देंगे, लगभग 200 करोड़ रुपए हम लोग अफगानिस्तान के ऊपर खर्चे जाएंगे ऐसा बताया गया। म्यांमार के ऊपर 600 करोड़ यहाँ पर खर्चा जाएगा, म्यांमार को 600 डेडिकेट किया जाएगा। उसी प्रकार से भूटान हो गया, ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ पर आप कह सकते हो मंगोलिया हो गया। तो उसके बाद यहाँ पर मॉरिशस हो गया, मॉरिशस के ऊपर 900 करोड़, मंगोलिया के ऊपर यहाँ पर 2 करोड़ आप देख पाओगे, सॉरी 12 करोड़ यहाँ पर देख पाओगे, है ना। तो ये यहाँ पर अलग अलग पैसा खर्च जाएगा। बांग्लादेश के ऊपर लगभग साढ़े सात सौ करोड़ रुपए, और उसके बाद यहाँ पर नेपाल के ऊपर यहाँ पर आप देख पाओगे 300 करोड़ रुपए। तो ये अलग अलग यहाँ पर पैसा खर्चने के बारे में चर्चा की जा रही है, या फिर मैंने उल्टा बता दिया, 300 करोड़ यहाँ पे बांग्लादेश के लिए और 750 करोड़ यहाँ पर नेपाल के लिए। तो बेसिकली यहाँ पर आपसे कहीं ऐसा पूछा नहीं जाएगा स्पेसिफिकली किस कंट्री के ऊपर हम लोग कितना पैसा खर्चने वाले हैं। फिलहाल बजट के अंदर ये सारी बातें मेंशनड है, तो ये भी आप लोग को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आ, देखो इन्फ्लेशन के ऊपर बात करें तो देखो बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्रिटिसिज्म भी देखने को मिला। क्रिटिसिज्म किस बात को देखने देखने को देखने को मिला, वो ये था, सरकार से बोला गया जो ये इनकम टैक्सेस के ऊपर आपने छूट नहीं दी है, इससे यहाँ पर जो मिडिल क्लास फैमिली है उनके फेवर में ये बजट देखने को मिलेगा नहीं, जो कि यहाँ पर एग्जैक्टली बातें मेंशनड है, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट क्या बोलती है, हमारी खासकर फाइनेंस मिनिस्टर क्या बोलती है, फाइनेंस मिनिस्टर बोलती हैं हमने टैक्स नहीं, मतलब टैक्स के अंदर कोई छूट नहीं दी है, लेकिन एक चीज़ ये भी तो देख सकते हो टैक्स को बढ़ाया भी तो नहीं गया है, टैक्स को इंक्रीज़ भी नहीं किया है, इंक्रीज़ भी नहीं किया और प्लस टैक्स के अंदर छूट भी नहीं है। और फाइनेंस मिनिस्टर ने डायरेक्टली कल बोल दिया, अगर आप लोगों ने कल स्पीच देखी होगी तो डायरेक्टली यहाँ पर बोल दिया था कि मिडिल क्लास फैमिलीज़ के लिए अभी यहाँ पर थोड़ी बहुत आप कह सकते हो छूट नहीं मिली होगी, लेकिन डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के अंदर एक बहुत बड़ा ग्रोथ देखने को मिलने वाला है। कल स्पीच के अंदर यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर ने, मतलब फाइनेंस मिनिस्टर ने एक्जैक्टली बोला था, डेढ़ घंटे की वो स्पीच है, आप लोग यूट्यूब पर देख सकते हो, वो अपलोडेड है, ठीक है। अगर आप लोगों ने कल देखी होगी तो काफ़ी अच्छी बात है। उसका ग्रीन बॉन्ड जारी करेगी सरकार, मैंने आप लोगों को बता दिया, ताकि हम लोग क्या करेंगे, जो क्लाइमेट चेंज वगैरह उसको टैकल करेंगे। एक पॉइंट ये अलग से है, वो पॉइंट है कि ई पासपोर्ट को भी यहाँ पर लाया जाने वाला है, मतलब आप कह सकते हो इसके अंदर चिप वाला जो पासपोर्ट है वो आने वाले हैं, जिसके बारे में हम लोगों ने डेली Current Affairs के वीडियो में ऑलरेडी कवर कर रखा है। हेल्थ केयर सेक्टर पर देखो थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट है, लेकिन ज़्यादा कुछ भी नहीं है, मतलब आप कह सकते हो जितना पहला था उतना ही आप देख पाओगे अभी भी है। हेल्थ केयर सेक्टर के ऊपर लगभग 83,000 करोड़ रुपीस खर्चने वाले हैं, तो ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हो डिफरेंस देखने को मिला नहीं है। तो हेल्थ केयर के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया है, देखना चाहे आने वाले टाइम पर एडिटोरियल्स के अंदर इसी चीज़ का क्रिटिसिज्म ज़्यादा देखने को मिलेगा कि हेल्थ केयर और सोसाइटी के ऊपर ज़्यादा पैसा खर्चना चाहिए था, जो कि यहाँ पर खर्चा नहीं किया गया है, ठीक है, ये आपको क्लियर हो गया। उसके बाद आयुष मिनिस्ट्री को यहाँ पर दिया जाएगा तीन हज़ार पचास करोड़ रुपये, ये आप देख पाओगे।
उसके बाद यहाँ पर जो ड्रोन्स है, बेसिकली ड्रोन्स के जो एक तरीके से प्रमोशन है इसको India के अंदर खुद करने वाले, मतलब ड्रोन्स को लेकर कंट्री के अंदर जो इसका प्रोडक्शन है, प्रमोशन है, वो सब हम लोग करेंगे ताकि ड्रोन्स के सेक्टर में India आगे ग्रो करे। और आज के टाइम पर काफ़ी सारे ड्रोन्स हम लोगों ने एक तरीके से बनाए भी हैं। और आप लोगों को पता होगा रिसेंटली जब रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन हुआ था तो ड्रोन का एक काफ़ी तगड़ा शो भी देखने को मिला था। तो यहाँ पर बोला गया कि बिल्कुल India यहाँ पर ड्रोन के सेक्टर में भी आगे ग्रो करेगा और ड्रोन वगैरह हम लोग बनाकर एक्सपोर्ट वगैरह भी करने वाले हैं। उसके बाद एग्रीकल्चर के मामले में बात करें तो बहुत सारे और भी आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं जहाँ पर बताया गया कि फार्मर्स के अगेंस्ट में, और बहुत सारे लोगों ने तो ये भी बोल दिया कि एंटी फार्मर यहाँ पर ये बजट देखने को मिलेगा, फार्मर्स के लिए कोई भी यहाँ पर छूट नहीं दी गई है, फार्मर्स के लिए यहाँ पर कोई भी आप देख पाओगे रिलीफ नहीं है। हालांकि यहाँ पर सरकार बोलती है कि हम लोग नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने वाले हैं, बहुत सारे एरियाज़ पे नेचुरल फार्मिंग की जाएगी, उसके लिए भी यहाँ पर काफ़ी सारा पैसा खर्चा जाएगा, ठीक है। तो मतलब कहाँ जहाँ जहाँ पर बोला गया पैसा खर्चा जाएगा तो वो एग्जैक्टली बताया नहीं गया कि कितना हम लोग खर्चने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसा ही आप लोग ध्यान रख सकते हो। बाकी यहाँ पर जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वहाँ पर ड्रोन्स का भी इस्तेमाल करके क्या करने वाले हैं और ज़्यादा एग्रीकल्चर को बेहतर बनाने वाले हैं। बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफ़ी पैसा खर्चा जाएगा, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। आ, India जो है पाँच ट्रिलियन तक की इकॉनमी को एक तरीके से बनाने वाला है, लगभग आप कह सकते हो दो हज़ार हम लोग छब्बीस तक आ, कोशिश करेंगे कि हमारी जो इकॉनमी है वो पाँच ट्रिलियन की इकॉनमी हम लोग अचीव कर पाएँ। उसके बाद जैसे मैंने बताया इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी पैसा हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट खर्चने वाली है, जिसमें से रेलवेज़ के ऊपर भी स्पेसिफिकली फोकस किया गया है। रेलवेज़ के लिए 1.3 लाख करोड़ रुपीज़ यहाँ पर एलोकेट करे गए हैं, ये पैसा यहाँ पर खर्चा जाएगा, ये आप लोग ध्यान रखना। उसके बाद जो हाईवेज़ वगैरह हैं उनको भी एक्सपेंड किया जाएगा, उसके ऊपर भी पैसा खर्चने वाले हैं। फिर उसके बाद और क्या क्या बताया गया, यहाँ पर आप लोग देख पाओगे सोलर मैन्युफैक्चरिंग को लेकर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पर, पाँच सौ करोड़ रुपये यहाँ पर खर्चने वाले हैं सोलर मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर। सोलर पैनल्स वगैरह को बनाया जाएगा, आ, कुछ स्कीम्स वगैरह भी लेकर आने वाले हैं जहाँ पर हम लोग सोलर पैनल्स को और ज़्यादा अच्छे तरीके से आगे ग्रो करने वाले हैं। क्लियर हुआ? I hope आप लोग को सारी बातें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं आखिरकार यहाँ पर ये बजट के अंदर क्या क्या मेंशन किया गया है। उसके बाद हमारा एक सोशल सेक्टर भी आता है। सोशल सेक्टर के अंदर जो एम जी नरेगा स्कीम है, एम जी नरेगा के बारे में आज भी हम लोग बात करेंगे, एक एडिटोरियल आया है वहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। जो एम जी नरेगा का एलोकेशन है वो यहाँ पर कट डाउन किया गया है ट्वेंटी फाइव परसेंट से, मतलब एम जी नरेगा के अंदर जो स्कीम के अंदर पैसा एलोकेट किया गया है वो थोड़ा सा कम किया गया है, ये आप लोग देख पाओगे, ठीक है। लगभग सेवेंटी थ्री थाउजेंड यहाँ पर सेवेंटी थ्री थाउजेंड करोड़ रुपीज़ खर्चा जाएगा दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर इस स्कीम के अंदर। इसको लेकर एक विवाद भी है। विवाद क्या है मैं आप लोग को थोड़ी देर बात क्लियर करवाऊंगा, क्योंकि इसके ऊपर एक एडिटोरियल आज के टाइम पर कवर किया गया है। उसके बाद जो पीएम आवास योजना है, ठीक है, वहाँ पर लगभग फोर्टी एट थाउजेंड करोड़ रुपीज़ दिया जाएगा। तो देखो ये तो मतलब सिंपल सी बात है, आप लोगों ने बजट के बारे में पढ़ लिया, आपको एक एनालिसिस मिल गया, आपको एक ओवरव्यू मिल गया, ठीक है। अब यही आधे घंटे का वीडियो, देखो आधे घंटे में हम लोगों ने बजट को कवर किया, पच्चीस सत्ताईस अट्ठाईस मिनट हो चुके हैं।
अब हो क्या रहा है, कल भी मैं आप लोग को एक वीडियो रिकॉर्ड करके देता अलग से, तो क्या होता उस वीडियो के अंदर मतलब एक अलग से बातें बता देता और वो वीडियो सारे लोग देखते भी नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मैंने बता दिया और आप लोग देखोगे भी और क्लियर भी हो जाएगा। और दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि ये जो वीडियो है ये मतलब पैंतीस चालीस हज़ार लोग यहाँ पर देखते हैं। अगर आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर हो रही है तो फटाफट वीडियो को लाइक करो यार, एक एक लाइक भी करोगे तो काफ़ी सारे लाइक्स पहुँच जाएंगे। तो फटाफट यहाँ पर लाइक करके आप अपना सपोर्ट दिखाओ। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया, कल पता है क्या हुआ था, कल मैं इसका वीडियो रिकॉर्ड करता लेकिन मेरे सामने एक वीडियो आ गया था, बजट बजट के बारे में काफ़ी चर्चा हो रही थी ना, तो पिछले साल मैंने बजट के ऊपर एक वीडियो बनाया था अलग से, ठीक है, शायद वो लगभग तीन चार हज़ार लोगों ने देखा था, पिछले साल की बात है। तो वो एकदम से मेरे सामने आया और पिछले साल का न्यूज़पेपर भी एकदम से सामने आ गया एक फरवरी का। तो फिर उसके बाद यहाँ पर जब मैंने उसमें देखा तो मतलब पिछले साल का न्यूज़पेपर मुझे इतना आइडिया नहीं था, तो पिछले साल का जब न्यूज़पेपर देखा था मैंने तो उस वीडियो के अंदर देखा कि सारी चीज़ें बजट वाली हैं, तो मतलब एक आइडिया हो गया था कि जो मतलब आज न्यूज़पेपर आने वाला है इसके अंदर सारी बजट की बातें आएंगी। तो आप लोगों ने देख ही लिया है कि एग्जैक्टली बजट के बारे में सारी बातें मेंशन करी गई हैं और आपको बजट के बारे में एक एक बात क्लियर हो चुकी है। मतलब जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो तो इनफैक्ट क्लियर हो चुकी हैं। इसके अलावा अब मतलब कुछ ऐसी बाहर नहीं है, जो भी छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन होगी वो ही देखने को मिलेगी। अब वो छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन कैसे कवर करनी है, मतलब कि अगर पढ़ना चाहते हो तो, बाकी जो इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है वो सब आप लोगों को पता चल चुका है। बाकी जो और भी इन्फॉर्मेशन है वो सब मैंने आपको पढ़ाया है ओरिजिनल बजट से, ये आपको ओरिजिनल बजट मिल जाएगा, ठीक है। जो निर्मला सीतारमन जी की स्पीच है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगी, ये मैंने आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया, ठीक है। ये आप देख पाओगे कंटेंट के अंदर क्या क्या है, मैंने आपको बताया डेवलपमेंट के ऊपर, क्लाइमेट चेंज के ऊपर, इन सब चीज़ों के ऊपर पैसा खर्चा जाएगा, ये मैंने आप लोग को सारी बातें बता दी हैं। ये पूरा आपको टैक्स का मामला देखने को मिलेगा, कहाँ कहाँ पर कितना पैसा खर्चने वाले, इसको थोड़ा सा डिटेल में देखोगे तो ये यहाँ पर एक पॉइंट से लेकर पॉइंट नंबर वन से लेकर आपको ये सारे पॉइंट देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये आपको सारे पॉइंट देखने को मिल जाएंगे कहाँ कहाँ पर कितना कितना पैसा खर्चने वाले हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर, ठीक है। तो ये मैंने आपको ओरिजिनल बजट से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं मैंने आप लोगों को बता दिए, चाहो तो आप लोग उसको एक बार गो थ्रू कर सकते हो। ये एक ओरिजिनल बजट है, ये मैंने आप लोगों को शेयर कर दिया है टेलीग्राम पर, वहाँ से आप लोग देख सकते हो। कल रात ही मैंने इसको वैसे तो शेयर कर दिया था। आगे बढ़ते हैं ना, अभी भी यहाँ पर एक चीज़ और रह गई, कहोगे एक भी चीज़ और रह गई है, बिल्कुल। अभी यहाँ पर मैं एक बात मुझे स्टार्टिंग में कवर करनी थी, लेकिन कोई बात नहीं, अभी यहाँ पर मुझे याद आ गया तो मैं कवर कर दूंगा। बजट को बनाते हैं हम लोग तो बजट के अंदर कुछ कंपोनेंट्स के बारे में ध्यान रखा जाता है। बजट के अंदर बेसिकली तीन चीज़ों के ऊपर ध्यान रखा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। आपके इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे वो मेंस हो। बजट बनाते हुए हम लोग तीन चीज़ों का ध्यान रखते हैं। वो तीन चीज़ें क्या क्या हैं उससे पहले ये भी जान लो, बजट के बारे में हमारे संविधान में मेंशनड है आर्टिकल वन वन टू के अंदर। तो आप कहोगे हमारे संविधान में क्या एग्जैक्टली बजट वर्ड लिखा हुआ है, तो बजट वर्ड नहीं है, उसको हम लोग एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं। तो आपको इसके बारे में भी ज़रूर ध्यान रखना है, कहाँ पर आर्टिकल वन वन टू के अंदर मेंशनड है।
अब जैसे मैंने बताया बजट के अंदर तीन चीज़ें होती हैं, तीन चीज़ों के ऊपर पूरा बजट तैयार किया जाता है। क्या क्या तीन चीज़ें हैं? एक्सपेंडिचर, रिसीट और डेफिसिट। कितना पैसा खर्चा जाएगा, कितना पैसा कमाएंगे और कितनी कमी रहने वाली है। डेफिसिट मतलब जो हमने खर्चा है और जितना कमाया उसके बीच का डिफरेंस। तो ये यहाँ पर आप देख पाओगे तीन चीज़ें, तीन मेन कंपोनेंट्स होते हैं बजट के अंदर, ठीक है। एक्सपेंडिचर के मामले में बात करें तो एक कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, दूसरा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपको देखने को मिल जाएगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो कि अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, अभी थोड़ी देर पहले स्टार्टिंग में बिल्कुल, कि 10 लाख करोड़ रुपए खर्चने वाले हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर के तौर पर। कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब नया नया कंस्ट्रक्शन किया जाएगा, नए नए बिल्डिंग्स, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा, नए एसेट्स को क्रिएट किया जाएगा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मतलब पैसा चला गया चला गया, जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे गवर्नमेंट वर्कर्स हैं, उनको क्या करना पड़ेगा, वेजेस देनी होंगी, सैलरीज देनी होंगी, ठीक है, और भी बहुत सारी सब्सिडीज़ देनी होती हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें पे करनी होती है, वो सब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर आता है, ठीक है। ये मैंने आपको एक्सपेंडिचर के बारे में बताया। उसके बाद दूसरा कंपोनेंट होता है रिसीट। रिसीट मतलब सरकार के पास पैसा कमाना, ठीक है। सरकार के पास पैसा कैसे आता है, तो पैसा आने के भी तीन रास्ते आपको देखने को मिलेंगे। रिसीट के अंदर एक रेवेन्यू रिसीट है, एक नॉन डेट कैपिटल रिसीट है और तीसरा है डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसीट। इसका मतलब क्या है, तो देखो जो रेवेन्यू रिसीट है, रेवेन्यू रिसीट के अंदर सरकार के जो टैक्सेस वगैरह है, मतलब सरकार जो टैक्स चार्ज करती है, जो उसकी मैंने अभी आप लोग को थोड़ी देर स्टार्टिंग में ही बता दिया था, टैक्स हो गए, नॉन टैक्स सोर्सेज हो गए, यहाँ पर आप कह सकते हो इससे सरकार पैसा कमाती है। तो ये हमारा रेवेन्यू रिसीट हो गया। नॉन डेट रिसीट के अंदर यहाँ पर क्या होता है, नॉन डेट रिसीट का मतलब यहाँ पर आप कह सकते हो सरकार ने कोई लोन वगैरह, उस लोन को रिकवर करना, आ, या फिर कोई सामान बेच देना, ठीक है, डिसइन्वेस्टमेंट कर देना। तो इस प्रकार से यहाँ पर जब कोई सामान बेचा जाएगा, कोई एसेट बेचा जाएगा तो गवर्नमेंट के पास पैसा आएगा, तो ये नॉन डेट रिसीट होता है। उसके बाद यहाँ पर एक होता है डेट क्रिएटिंग कैपिटल रिसीट। यहाँ पर क्या होता है, एक ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो कि पैसा आता है जिससे कि यहाँ पर सरकार के ऊपर जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि फ्यूचर के अंदर हम लोग को ये पेमेंट करनी है, ठीक है। फिर उसका लास्ट में आता है फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि यहाँ पर जो एक्सपेंडिचर, कितना पैसा खर्चा और कितना कमाया, इसके बीच का जो डिफरेंस होता है, जो उसके बीच का यहाँ पर यहाँ पर प्लस माइनस करने के बाद जो अमाउंट निकलेगा बेसिकली, वो यहाँ पर आप कह सकते हो फिस्कल डेफिसिट कहलाता है। क्लियर हुआ? तो बजट के अंदर ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। I hope आप लोगों को काफ़ी अच्छे से बजट के बारे में एक एक बात क्लियर हो गई है। आगे चलते हैं। नाउ अब आते हैं हम लोग अपने आर्टिकल्स की तरफ। तो यहाँ पर आप देख पाओगे अगेन हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला बजट काफ़ी पीपल फ्रेंडली है, प्रोग्रेसिव है, अच्छा है, यहाँ पर देखने को मिलेगा। इनफैक्ट बहुत सारे लोगों ने, अपोजिशन लीडर ने यहाँ पर इसको टारगेट भी किया। अब यहाँ पर ममता बनर्जी क्या बोलती हैं, a zero for common man. यहाँ पर इस बजट के अंदर मतलब कुछ भी नहीं मिला है कॉमन मैन को, ऐसा देखने को मिलेगा। मतलब ऐसे आप देख पाओगे ओपोजिशन वगैरह भी देखने को मिलता रहता है, ये क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और क्या क्या यहाँ पर इशू देखने को मिलेगा। बाकी तो यहाँ पर कोई ऐसा इशू इस नेक्स्ट पेज पर देखने को मिलेगा नहीं।
हाँ, अब यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के बारे में। फिलहाल ये देख पाओगे छोटे-छोटे आर्टिकल्स हैं जो कि आपको पता होगा रीजनल पेजेस है। रीजनल पेजेस मतलब अलग-अलग रीजन की न्यूज़ आती हैं, कुछ पॉलिटिक्स से भरी हुई न्यूज़ हैं जो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं। हाँ, एक आर्टिकल यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये देखने को मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट है हमारे G S paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको पता होगा लगभग 6 जनवरी, 7 जनवरी, 8 जनवरी, ये 3 दिन में ये आर्टिकल काफ़ी चर्चा में था। श्रीलंका और इंडियन जो फिशरमैन इशू है इसके बारे में चर्चा की गई है। I hope आप लोगों के बारे आप लोगों को इसके बारे में पता होगा अगर आप लोगों ने लंबे समय से मेरे वीडियोस को फॉलो किए हैं तो। तो कोई बात नहीं, नहीं पता है तो आज मैं आप लोगों को ये भी समझा दूंगा। तो श्रीलंका नेवी ने अभी क्या किया है, लगभग 21 इंडियन मछुआरों को डिटेन कर लिया है, कस्टडी में ले लिया है। तो अपने आप में एक और विवाद बना, ठीक है। तो श्रीलंका ने लगभग भारत के 21 मछुआरों को कस्टडी में लिया, विवाद बन गया। और इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर जो Tamil Nadu के चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, इन्होंने ट्यूसडे में एक लेटर लिख दिया है हमारे external affair minister S Jaishankar साहब को कि भाई यहाँ पर इनको छुड़वाओ जो भी हमारे फिशरमैन हैं। तो आप लोग देख पाओगे ये एक ऐसा वक्त है जहाँ पर श्रीलंका की कितनी मदद कर रहा है India. India यहाँ पर कितना कुछ यहाँ पर फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करवा रहा है, ठीक है, कितना कुछ हम लोगों ने यहाँ पर क्रेडिट प्रोवाइड करवाया श्रीलंका को, उसके बावजूद भी यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है। एक वार्निंग तो देनी चाहिए थी, एक वार्निंग देने के बाद यहाँ पर एक वार्निंग अगर देखो तो डेफिनेटली यहाँ पर जो फिशरमैन है वो वापस से वो लौट जाएंगे, लेकिन यहाँ पर बिना किसी वार्निंग के ये कस्टडी में लेना, ये यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक डिस्प्यूट का कारण बन जाता है। और मैंने अभी आपको बताया अभी 21 इंडियन फिशरमैन को कस्टडी में लिया है, अभी थोड़े दिनों पहले लगभग 56 इंडियन फिशरमैन को छोड़ा गया था, ठीक है, उनको रिलीज़ किया गया था। अब उनको रिलीज़ किया तो और पकड़ लिए लोगों को, तो ये डिस्प्यूट यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इस विवाद को हम लोग पढ़ते हैं, ये विवाद बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है, खासकर India और श्रीलंका के बीच का। पहले मैं आप लोगों को कुछ पिक्चर दिखाता हूँ। ये वाला पिक्चर देखो, ऊपर आपको India नज़र आएगा, नीचे आपको यहाँ पर श्रीलंका देखने को मिलेगा। India और श्रीलंका के बीच में ये पाक स्ट्रेट वाला एरिया भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अभी हम लोग दूसरा मैप देखें तो ये एग्जैक्टली देखने को मिलेगा, ठीक है। अब ऊपर आपको India का ये Tamil Nadu वाला हिस्सा देखने को मिलेगा, नीचे श्रीलंका वाला हिस्सा देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एक और मैप दिखा देता हूँ, ये आपको मैप देखने को मिलेगा, ठीक है। ऊपर India और नीचे यहाँ पर श्रीलंका। होता क्या है, Tamil Nadu के बहुत सारे फिशरमैन, बहुत सारे मछुआरे यहाँ पर क्या कहलाते हैं, फिशिंग करने के लिए जाते हैं। फिशिंग कर कर उसको पकड़ कर उसको बेच कर जो भी पैसा आता है उससे यहाँ पर अपनी लाइवलीहुड को यहाँ पर ये जनरेट करते हैं। ऐसी चीज़ें हम लोग देखते हैं। तो ये होता क्या है यहाँ पर, ये फिशिंग करते करते आज के टाइम पर जो ये वाला एरिया है यहाँ पर इतनी ज़्यादा मछलियाँ रह नहीं गई हैं। तो ये फिशिंग करते करते जो इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री है उसको क्रॉस कर जाते हैं। इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री को क्रॉस करके मतलब श्रीलंका की टेरिटोरियल वाटर के अंदर, श्रीलंका की टेरिटरी के अंदर, ठीक है, वो यहाँ पर एंटर कर जाते हैं। इनके टेरिटोरियल वाटर के अंदर जैसे एंटर करते हैं तो श्रीलंकन जो नेवी यहाँ पर गार्ड कर रही होती है वो इनको अरेस्ट कर लेती है, वो उनको कस्टडी में ले लेती है। और यही इशू लंबे समय से चलता हुआ रहा है और अभी भी यहाँ पर ये इशू देखने को मिलेगा, ठीक है। तो I hope आप लोग इसके बारे में समझ गए होंगे। तो इशू क्या है मैंने आपको समझाया, लेकिन अभी यहाँ पर इसको लिखना कैसे और क्या-क्या यहाँ पर चीज़ें और भी मेंशन है मैं आप लोगों को बताता हूँ।
मैंने आपको क्या बताया कि खासकर जो ये वाला रीजन है आज के टाइम पर इंडियन टेरिटरी के अंदर, वहाँ पर इतनी मछलियाँ रह नहीं गई हैं, तो अब ये लोग यहाँ पर फिशिंग करते करते ये आगे निकल जाते हैं और खासकर श्रीलंका के टेरिटोरियल वाटर के अंदर एंटर कर जाते हैं और श्रीलंका इनको अरेस्ट कर लेता है। दूसरा यहाँ पर क्या है कि जो तमिलनाडु के मछुआरे हैं वो यहाँ पर ट्रॉलर्स का इस्तेमाल करते हैं और श्रीलंका के अंदर ट्रॉलर बैन है, ठीक है, तो इसी वजह से श्रीलंका और ज़्यादा कस्टडी में ले लेता है। अब ट्रॉलर क्या होता है, ये इसको बोलते हैं ट्रॉलर। ट्रॉलर का मतलब क्या होता है, यहाँ पर एक शिप होता है, ठीक है, आप कह सकते हो एक बोट हुआ जिससे यहाँ पर मछली पकड़ रहे हैं मछुआरे, ठीक है। अब क्या हुआ, इस बोट में एक जाल को बांधा जाता है नीचे और उसके बाद पानी में उस जाल को छोड़ दिया जाता है। उस जाल में नीचे पहिए लगे होते हैं। अब इस यहाँ पर बोट को आगे लेकर जाओगे तो ये जो जाल है वो साथ साथ आगे यहाँ पर चलता रहेगा। तो एक तरीके से आप कह सकते हो इस बाल को, ये जो जाल है इसको खींचा जाता है किसके साथ, इस बोट के साथ। जब इसको पुल करेंगे साथ में तो क्या होगा, साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारी मछलियाँ आ जाएंगी। लेकिन एक क्वेश्चन ये भी तो है, क्या सिर्फ मछलियाँ आएंगी? नहीं, पकड़ना सिर्फ मछली था, इसमें पता नहीं क्या क्या आ गया। मछली के साथ साथ यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत सारा जो एनवायरनमेंट है, मैरीन एनवायरनमेंट, समुद्र के अंदर का जो एनवायरनमेंट है, पेड़ पौधे हैं प्लस और भी जानवर हैं, वो सब यहाँ पर आप कह सकते हो इसके अंदर आ जाएंगे, पेड़ पौधे डैमेज हो जाएंगे। तो इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर नज़र आती हैं, ठीक है। तो क्या होता है, श्रीलंका इसको बैन कर चुका है कि हम लोग यहाँ पर ट्रॉलर का इस्तेमाल नहीं करते और यहाँ पर जो इंडियन फिशरमैन है वो ऐसे ट्रॉलर का इस्तेमाल करते हैं और भर भर के मछलियाँ पकड़ के ले जाते हैं हमारी साइड से, ठीक है। तो इस वजह से भी आप कह सकते हो जो डिस्प्यूट है काफ़ी बढ़ जाता है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। I hope आप लोग को यहाँ पर ये मुद्दा समझ में आ रहा है। मैंने आपको बताया जो ट्रॉलर है वो श्रीलंका के अंदर बैन देखने को मिलेगा। उसके बाद और क्या मुद्दा है, देखो हाँ, एक मुद्दा आपको देखने को मिलता है कच्चातीवू आइलैंड का। कच्चातीवू आइलैंड पर आने से पहले मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि श्रीलंकन नेवी ने यहाँ पर इंडियन फिशरमैन को अरेस्ट करने का एक इतिहास ही रच दिया। बहुत लंबे समय से ये अरेस्ट कर रहे हैं। 2017 के अंदर लगभग 450 इंडियन फिशरमैन को अरेस्ट किया गया था। 2018 में 156 को, 2019 में 210 को, और आप देख पाओगे अभी तक कहानी चल रही है। अभी फिर से यहाँ पर 21 इंडियन फिशरमैन को अरेस्ट कर लिया गया है, कस्टडी में ले लिया गया है। क्लियर हुआ। अब उसके बाद एक इसी बीच में कॉन्फ्लिक्ट आता है कच्चातीवू आइलैंड का। कच्चातीवू आइलैंड क्या है तो मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, एक सेकेंड, ये बीच में India और श्रीलंका के बीच में एक छोटा सा आइलैंड है जिसको हम लोग कच्चातीवू आइलैंड बोलते हैं। ये आइलैंड पहले भारत का हुआ करता था, लेकिन यहाँ पर ये श्रीलंका को दे दिया गया था। श्रीलंका ने यूएनएससी के अंदर भारत को सपोर्ट किया। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे मुद्दे थे जहाँ पर सपोर्ट किया, India ने यहाँ पर एक गिफ्ट दे दिया श्रीलंका को, ठीक है। अब होता क्या है, जो तमिलनाडु से हमारे फिशरमैन है वो जाते हैं फिशिंग करने के लिए। अब ये श्रीलंका की टेरिटरी के अंदर है, तो मान लो यहाँ पे फिशिंग करते करते यहाँ पर ये लोग रेस्ट करने लगते हैं, अपने जाल को सुखाते हैं, जाल गीला हो जाता है या फिर उसको यहाँ पर सुलझाते हैं क्योंकि जाल उलझ जाता है, तो ये काम करते हैं, तो इनको यहाँ से भी अरेस्ट कर लिया जाता है। तो तमिलनाडु के अंदर इस चीज़ को लेकर काफ़ी मुद्दा उठाया जाता है कि आखिरकार ये आइलैंड हमारा है, तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल भी हक नहीं है, इस आइलैंड को वापस से लिया जाए। इसको लेकर भी काफ़ी सारी मांग चलती है तमिलनाडु के अंदर। I hope आप लोग यहाँ पर यह मुद्दा भी क्लियर कर गए होंगे।
ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये कब 1974 में जो ये आइलैंड है ये हमने श्रीलंका को दे दिया था, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। एक एग्रीमेंट साइन किया था हमारी इंदिरा गांधी सरकार ने, इंदिरा गांधी जी ने एक एग्रीमेंट साइन किया और उसके बाद यहाँ पर ये एक तरीके से Tamil Nadu की सरकार के साथ बिना किसी कंसल्टेशन के, बिना किसी बातचीत के ये आइलैंड गिफ्ट कर दिया था श्रीलंका को। तो मुद्दा क्या है, I hope आप लोग एक एक बात अच्छे से क्लियर कर गए होंगे और कैसे लिखना है एग्जाम में यहाँ पर आ, कोई भी इशू आता है तो वो भी आप लोग को अच्छे से पता चल गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ आते हैं पेज नंबर 17 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। अब यहाँ पे चर्चा की गई है किसके बारे में, रशिया और यूक्रेन के बारे में। <laughs> कहोगे यार सर कितनी बार पढ़ाओगे रशिया यूक्रेन के बारे में। देखो रशिया यूक्रेन का इशू मतलब ख़त्म ही नहीं हो रहा है, वापस से चर्चा में आए, लेकिन मुद्दा कुछ और है अब की बार। मुद्दा यह है जो United Nation Security Council, I hope आप लोगों को इसके बारे में ज़रूर पता है यूएनएससी क्या है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर आपको टोटल 15 मेंबर्स देखने को मिलेंगे, 10 इसमें नॉन परमानेंट मेंबर हैं, 5 इसमें परमानेंट मेंबर होते हैं। जल्दी से 5 परमानेंट मेंबर के नाम नीचे कमेंट सेक्शन में दे दो। 10 नॉन परमानेंट में मेंबर में भारत भी एक मेंबर है। अब कोई डिसीजन लेना होता है इन 15 मेंबर्स को तो कैसे लिया जाता है, साथ में मिलकर वोटिंग करते हैं, ठीक है। अब वोटिंग करने के बाद यहाँ पर कोई ना कोई डिसीजन लिया जाता है। तो अब यहाँ पर यूएनएससी के अंदर एक मुद्दा उठा, मुद्दा ये उठा क्या रशिया यूक्रेन का जो इशू है उसको यूएनएससी के अंदर खींच कर लेकर आए, यूएनएससी के अंदर क्या रशिया यूक्रेन के इशू को डिस्कस करना चाहिए, तो इसको लेकर वोटिंग हुई। भारत ने यहाँ पर वोटिंग के अंदर एब्सटेन कर दिया। एब्सटेन का मतलब है भारत ने ना हाँ में बोला ना ना में बोला, या फिर आप एक इसका दूसरा पहलू देखो तो भारत ने रशिया को सपोर्ट करा ना कि यूक्रेन को, ठीक है। तो भारत ने यहाँ पर इसके जो भी एक तरीके से डिस्कशन का मुद्दा उठ रहा था उसको अलाउ नहीं किया। साथ ही साथ रशिया ने नो वोट किया कि इसके अगेंस्ट में वोट किया। चाइना ने भी यहाँ पर रशिया को सपोर्ट किया और नो वोट किया कि ये वाला मुद्दा यूएनएससी के अंदर नहीं उठना चाहिए। बाकी सारी कंट्रीज ने मिलकर आप कह सकते हो कि ये मुद्दा उठाने के बारे में चर्चा करी है। लगभग 10 कंट्रीज तैयार हो चुकी हैं, 10 कंट्रीज ने यहाँ पर बोला ये मुद्दा उठेगा, ठीक है। और अब बेसिकली आने वाले टाइम पर ये जो डिस्कशन है रशिया यूक्रेन के क्राइसिस का, ये होगा यूएनएससी के अंदर, तो इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखना। क्योंकि अब आपका क्वेश्चन होगा कि अभी तो सिर्फ 3 मेंबर ने मना किया है, 3 मेंबर में India ने एब्सटेन कर दिया, रशिया चाइना ने मना कर दिया। तो India के साथ 2 कंट्रीज़ और है, गैबों और कीनिया, इन्होंने भी एब्सटेन कर दिया। उन्होंने बोला, इन्होंने मतलब कि ना हाँ में ना वो ना में, तो India के साथ ही यहाँ पर ये लोग भी रहे। तो 10 कंट्री तो बेसिकली आप कह सकते हो कि तैयार नहीं। अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि आने वाले टाइम पर हम लोग देखेंगे एग्जैक्टली क्या होगा, क्या क्या डिस्कशन होगा। क्योंकि मुद्दा यह है कि <laughs> मुद्दा यह है कि रशिया के रशिया ने क्या कर रखा है, लगभग यूक्रेन के आसपास 1 लाख सोल्जर्स को फैला रखा है, ठीक है। 1 लाख अपने ट्रूप्स को डिप्लॉय कर दिया है, जिससे यहाँ पर कंसर्न ये बन रहा है, परेशानी यह है आने वाले टाइम पर ऐसा लग रहा है कि जो रशिया है वो यूक्रेन को कब्जा लेगा, ऐसा यूएस बोलता है। और यही इसी चीज़ को लेकर बहस भी हुई कहाँ पर, यूएनएससी के अंदर। और बहस क्या हुई कि यूएस यहाँ पर ये बोलता रहा कि भाई 1 लाख सोल्जर्स डिप्लॉय कर दिए, रशिया कब्जा लेगा, लेकिन रशिया इसको मना कर रहा है कि यार हम लोग नहीं कब्जाने वाले, हम लोग नहीं इन्वेट करेंगे यूक्रेन को। रशिया अपनी तरफ से स्टेटमेंट देता हुआ नज़र आ रहा है।
आई होप आप लोगों को ये पर्टिकुलर आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है, मैंने आप लोगों को बताया। और India ने जब यहाँ पर एब्सटेन किया, India ने ना हाँ ना ना किया, तो इसके चक्कर में रशिया ने, आप कह सकते हो रशिया के जो एनवॉय हैं उन्होंने यहाँ पर India को thank you बोला। India के साथ साथ और भी कंट्रीज़ को भी thanks किया है कि इतना हमें सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। ये पेज बेकार हैं, हमारे काम के नहीं हैं। आते हैं, चलते हैं अगले आर्टिकल पर जो है टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट। टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट पर आज हमारे लिए दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। ये आपको ये देखने को मिलेगा India और यूके का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में डिस्कशन करेंगे, बहुत ज़बरदस्त आर्टिकल है। उसके बाद दूसरा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर long road to timely MG NREGA payment करके। इतना लेंथी सा आर्टिकल है, बहुत सिंपल शब्दों में आप लोग को समझा दूंगा ये एमजी नरेगा का इशू क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था एमजी नरेगा के बारे में बात करेंगे, तो आखिरकार इशू क्या देखने को मिल रहा है वो हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर जो पहला आर्टिकल है इसको आप लोग एडिटोरियल भी बोल सकते हो, ठीक है। हाँ, जो आज के एडिटोरियल है वो सब बजट वाले ही हैं, ठीक है। बजट में ये बोला गया, बजट में वो बोला गया, इसी वजह से हम लोगों ने इसको डिस्कस नहीं किया है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर ये आर्टिकल अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, एडिटोरियल से ज़्यादा बढ़कर हैं। आपको पता होगा जो ये The Hindu का ऑनलाइन एडिशन है, इसके अंदर टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट का एक्सप्लेनर सेक्शन आता है आजकल, और जो बहुत ज़बरदस्त तरीके से दिया जाता है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने इस आर्टिकल को। तो ये आर्टिकल के अंदर चर्चा की गई है India और यूके के फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में। ऊपर आपको आर्टिकल नजर आ रहा है, आर्टिकल की जो भी यहाँ पर स्टेटमेंट्स वो आपको नीचे नजर आएंगी, ठीक है। आर्टिकल को आप लोग अपने जीएस पेपर टू से रिलेट कर सकते हो। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में India यूके ने मिलकर एक formal free trade agreement negotiation को लॉन्च किया है, जहां पर दोनों कंट्रीज़ मिलकर फोकस करेंगी कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो व्यापार है उसको बढ़ाया जाए। 2022 यानी जो साल चल रहा है इसके साल के एंड तक यहाँ पर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट दोनों कंट्रीज़ के बीच में हो जाना चाहिए। इसको लेकर भी यहाँ पर ये दोनों कंट्रीज़ अच्छे से फोकस करने वाली हैं। उसके बाद अगर हम बात करें एग्रीमेंट के अंदर क्या क्या हुआ, दोनों कंट्रीज ने मिलकर अग्री किया है कि यहाँ पर ये early harvest agreement, early harvest scheme को आगे लेकर चलने वाले हैं। मतलब क्या है? मतलब पहले आप लोग ये समझो कि देखो, अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है, नाम से पता चल रहा है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, व्यापार होगा दोनों कंट्रीज़ के बीच में, लेकिन जो एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ चार्जेस लगाए जाते थे वो यहाँ पर नहीं लगाए जाएंगे। इसी वजह से यहाँ पर इसको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बोला जाता है। अब एक चीज़ के ऊपर और ध्यान दो, यहाँ पे बोला गया अगर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट रहेगा दोनों कंट्रीज़ के बीच में तो इससे दोनों कंट्रीज़ का जो व्यापार है वो 2030 तक डबल हो जाएगा, ठीक है। 2030 तक ये व्यापार को डबल कर लेंगे। नाउ अब आता है मेन पॉइंट के ऊपर, आखिरकार ये एफटीए यानी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता क्या है। देखो इसमें होता है ये है कि मान लो यहाँ पर इधर यूके हुआ और इधर यहाँ पर India हुआ, India ने कोई सामान यूके में भेजा तो सामान भेजते ही यहाँ पर क्या होगा, कुछ चार्जेस लगते हैं, टैरिफ लगते हैं, कोटाज लगते हैं, ठीक है, कुछ बैरियर्स देखने को मिल जाते हैं। तो क्या होगा, ये सब कुछ नहीं लगेगा। तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर गवर्नमेंट टैरिफ, कोटा, सब्सिडीज़, ये सब चीज़ें हटा दी जाती हैं, जिससे यहाँ पर व्यापार काफ़ी फ्रीली होता है, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं होते, आराम से व्यापार के अंदर आप देख पाओगे प्रोडक्ट बिकता है, और यही जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कहलाता है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को हम लोग अलग अलग चीज़ों के अंदर कैटेगराइज करते हैं। इसी के अंदर आप कह सकते हो एक प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट कहलाता है, एक कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट कहलाता है, एक यहाँ पर कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट कहलाता है। सबके बारे में आप लोग को पढ़ा चुका हूँ कि कोई साउथ कोरिया के साथ हुआ हुआ है, कोई अलग अलग कंट्रीज़ के साथ जब मैंने रिलेशन डिस्कस करे हैं तो सब एग्रीमेंट को मैंने पढ़ा रखा है आपको, है ना। रिसेंटली साउथ कोरिया के साथ कौन सा एग्रीमेंट हुआ है आप लोग को नीचे कॉमेंट सेक्शन बताना है। तो अभी फिलहाल क्या है, ये जो कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट और कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है, ये भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ही है, लेकिन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से ज़्यादा छूट मिलती है इनके अंदर, थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्रहेंसिव वे में यहाँ पर इसको कवर किया जाता है, ठीक है। अब हमने डिस्कस किया फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में। अब एक बात और है, India यूके के रिलेशंस, India यूके के आखिरकार व्यापार को लेकर क्या रिलेशंस रहे हैं ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। India यूके दोनों इंपॉर्टेंट आपको डेमोक्रेसीज देखने को मिलेंगी, दोनों का जो इतिहास है, ये जो कल्चर है, ये काफ़ी हद तक आप देख पाओगे, मतलब काफ़ी लंबे समय से इनकी कनेक्टिविटी काफ़ी लंबे समय से देखने को मिलती है। इंडियन डायस्पोरा काफ़ी बड़ा है यूके के अंदर, मतलब भारत के बहुत सारे लोग आज के टाइम पर यूके में जाकर रहते हैं, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। उसके बाद यूके अगर हम लोग बात करें जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में एक one of the best country निकल कर आता है जो कि सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करता है India के अंदर। मतलब है देखो जी ट्वेंटी के अंदर आपको बीस देश देखने को मिलेंगे जिसमें India भी है, यूके भी है, ठीक है। इसके अलावा भी अट्ठारह देश हैं। तो इसमें आप कह सकते हो जो यूके है वो यहाँ पर एक ऐसी कंट्री बना हुआ है जहाँ पर आप कह सकते हो वो कंट्री India के अंदर सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करती है। उसके बाद एक क्वेश्चन ये है, आखिरकार इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का इंपॉर्टेंस क्या होगा India यूके के बीच में? तो इससे क्या होगा, जो एक्सपोर्ट्स वगैरह हैं वो इंक्रीज होंगे, जो यूके है वो अपने एक्सपोर्ट को बूस्टअप कर पाएगा, यूके हम लोग को टेक्सटाइल, लेदर गुड्स और ये फुटवेयर वगैरह बेच पाएगा। India की बात करें तो India भी यहाँ पर आप कह सकते हो काफ़ी सारी चीज़ें एक्सपोर्ट कर पाएगा, खासकर जो मैरीन प्रोडक्ट्स हैं, जो फिशेस वगैरह हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम लोग किसको दे पाएंगे, हम लोग यूके को दे पाएंगे, तो इससे पैसा जनरेट कर पाएंगे। लेकिन भारत एक बेसिकली चीज़ के ऊपर फोकस करता है, वो है सर्विसेज। हम लोग बहुत सारी सर्विसेज यूके के अंदर पहुँचा पाएंगे। अब इसका मतलब क्या है, देखो इसका मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आप लोगों ने इकॉनमी के बारे में पढ़ा होगा तो इकॉनमी के तीन सेक्टर माने जाते हैं, एक प्राइमरी सेक्टर हो गया, एक सेकेंडरी सेक्टर हो गया और एक टर्शियरी सेक्टर देखने को मिलता है। प्राइमरी सेक्टर के अंदर आपको एग्रीकल्चर का सेक्टर देखने को मिलता है, सेकेंडरी मैन्युफैक्चरिंग देखने को मिलता है और टर्शरी के अंदर सर्विसेज देखने को मिलती हैं। मैन्युफैक्चरिंग में हम इतने अच्छे हैं नहीं, एग्रीकल्चर के अंदर काम चल ही रहा है, हम लोग एक्सपोर्ट कर ही रहे हैं, लेकिन क्या है टर्शरी सेक्टर के अंदर बात करें तो बहुत सारे टीचर्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स जो भी सर्विसेज कर रहे हैं, सर्विसेज दे रहे हैं, वो वाले लोग देखने को मिलेंगे। तो क्या होता है यहाँ पर बहुत सारे जो लोग हैं, हम लोग कंट्री के साथ जब भी एग्रीमेंट करते हैं तो उसमें भारत हमेशा सर्विस सेक्टर को इंक्लूड करता है कि हम लोग अपने बहुत सारे लोगों को भेजेंगे आपके देश में काम करने के लिए। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इससे ये भी फ़ायदा देखने को मिलेगा कि अभी यूके में हम लोग बहुत सारे सर्विसेज को देने वाले हैं, एक तरीके से आप कह सकते हो चाहे वो टीचर्स, डॉक्टर, लॉयर जो भी होंगे वो सब यूके में जाकर पढ़ाएंगे या फिर जो भी करना होगा वो अपने अपनी सर्विस देंगे। अब आप कहोगे इससे भारत को क्या फ़ायदा होगा?
भारत से टैलेंट गया, भारत को क्या फ़ायदा होगा? तो भारत को ये फ़ायदा होगा, भारत के पास पैसा आएगा। पैसा कैसे आएगा? अब ये लोग गए, ये लोग कमाएंगे, कमाकर India में भेजेंगे। अब जब India में भेजते हैं उसी को हम लोग रेमिटेंस बोलते हैं, ठीक है। तो जब India में इन्होंने वापस से पैसा भेजा तो उसको रेमिटेंस बोला जाता है। रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी जहाँ पे आपको पता होगा, हमने डिस्कशन भी किया था, भारत रेमिटेंस के मामले में टॉप कंट्रीज़ के अंदर आता है, जहाँ पर भारत सबसे ज़्यादा पैसा रिसीव करता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये फ़ायदा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर भारत ने सर्विस सेक्टर के ऊपर ज़्यादातर फोकस किया है। क्लियर हुआ? उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें India यूके के जो रिलेशन है वो एक पर्सपेक्टिव से और ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। वो क्या है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को यूएनएससी के बारे में बताया था, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में। इसके अंदर टोटल 15 मेंबर्स मैंने आपको बताया था, 5 परमानेंट और 10 नॉन परमानेंट। भारत आज के टाइम पर नॉन परमानेंट है। भारत चाहता है हमें एक परमानेंट सीट मिलनी चाहिए। इस परमानेंट सीट को मिलने के लिए यहाँ पर जो यूके है हम लोग को सपोर्ट करता है, India को सपोर्ट करता है, बस इतना सा मामला है। प्लस जो बहुत सारे इश्यूज़ हैं एलएसी के ऊपर, जो चाइना के साथ इशू देखने को मिलता है, स्टैंड ऑफ का इशू देखने को मिलता है, वहाँ पर भी आप कह सकते हो India को सपोर्ट करता है यूके, ठीक है। तो इनके रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं। उसके बाद एक पॉइंट एक्स्ट्रा यहाँ पर यह है, वो ये वाला। अब यहाँ पर क्या है कि जो दोनों सेक्टर्स है, दोनों कंट्रीज है बेसिकली, इसको यहाँ पर और आगे बढ़ाने वाले हैं फूड प्रोडक्शन, प्रोडक्शन के अंदर। यहाँ पे बोला गया कि जो the second revolution aimed at increasing food production, दोनों कंट्रीज मिलकर जो फूड का प्रोडक्शन है वो इंक्रीज करेंगी। भारत के अंदर लगभग 400 मिलियन टन तक का फूड का प्रोडक्शन किया जाएगा आने वाले 15 सालों के अंदर, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे। सारी बातें मैंने आप लोगों को बहुत सिंपल शब्दों में बता दी हैं। इससे यहाँ पर देखो फूड का प्रोडक्शन बढ़ेगा तो यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ का रिलेशनशिप और ज़्यादा इंक्रीज़ होते हुए नजर आएंगे। ये मैंने आप लोगों को बता दिया है, ये बातें आपको यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। नाउ एक इनिशिएटिव है वो है यहाँ पर T I G R R E S S. ये जो इनिशिएटिव है ये दोनों कंट्रीज़ मिलकर यहाँ पर इसको काम कर रही हैं। इन दोनों कंट्री मतलब इस इनिशिएटिव का मकसद ही है कि India के अंदर जो फूड का प्रोडक्शन है वो 40 मिलियन टन तक पहुंचा जाए अंदर आने वाले 15 सालों में। तो ये इनिशिएटिव का नाम क्या है, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है transforming India's green revolution by research and empowerment of sustainable food supplies. तो फूड सप्लाईज को बढ़ाने के लिए ये काम किया जा रहा है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नवाज का हमारा लास्ट आर्टिकल बात करता है long road to timely M G NREGA payment. ये क्या है इसको हम लोग समझेंगे। देखो हुआ क्या था, रिसेंटली पिछले साल की बात है, एम जी नरेगा के अंदर एक बहुत बड़ा शॉर्टेज हुआ, इस स्कीम के अंदर फंड की कमी पड़ गई। चलो मैं आपको टॉपिक पर लेकर चलता हूँ। आर्टिकल को आप लोग जी एस पेपर 2 से रिलेट कर सकते हो, प्लस जी एस पेपर 3 से भी रिलेट कर सकते हो, ठीक है। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर हमारी केंद्र सरकार का एक flagship scheme, flagship employment scheme जिसको हम लोग बोलते हैं M G NREGA, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. पहले तो हम लोग इस स्कीम को समझेंगे, फिर बाद में इसकी कहानी को कवर करेंगे। देखो जो ये Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act है, इसको पहले national rural employment guarantee act के नाम से जाना जाता था। बेसिकली इसको पास ही यहाँ पर national rural employment guarantee act से किया गया था। 2005 में इसको पास किया गया और इसका मेन मकसद था कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट यानी रोज़गार देना।
खासकर जो अनस्किल्ड वर्कर्स हैं, ठीक है, लोग यहाँ पर अपने घर को छोड़कर दूसरी जगह पर जाके काम कर रहे हैं, उनको यहाँ पर अपने घर, घर के पर एक तरीके से रोज़गार देना। और लगभग इस स्कीम के अंदर फोकस ये होता है हंड्रेड डेज़ का, लगभग सौ दिन का काम दिया जाता है वर्कर्स को। सौ दिन तक यहाँ पे आप कह सकते हो उनको काम दिया जाएगा, आप काम करेंगे वो लोग तो उनको बदले में उनकी मजदूरी जो वेजेस है वो यहाँ पर दी जाती हैं। ये जो हंड्रेड डेज़ है ये मिनिमम डेज़ है, आपको ध्यान रखना है, इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है। इसके अंदर अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं, मैंने आप लोग को बता दिया। ये यहाँ पर कवर करता है लगभग अर्बन पॉपुलेशन को छोड़कर आप कह सकते हो यहाँ पर आप जो रूरल पॉपुलेशन है उसके अंदर पूरी तरह से ध्यान रखता है। इसके नाम के अंदर ये चीज़ें मैंशनड है, ये आप लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए। उसके बाद अब यहाँ पे बात करते हैं एम जी नरेगा के साथ दिक्कत क्या हुई, इस स्कीम के साथ प्रॉब्लम क्या हुई। प्रॉब्लम मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहले यहाँ पर आपको मैं एक पिक्चर दिखाऊंगा, ये वाला पिक्चर देखो, ये पिछले साल The Hindu के अंदर ही इस पिक्चर को कवर किया गया था। यहाँ पर क्या बोला गया था कि जो एम जी नरेगा है वो आउट ऑफ फंड हो चुका है। लगभग यहाँ पर पैंतीस स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में से जो इक्कीस यहाँ पर स्टेट यूनियन टेरिटरीज हैं, इन्होंने अपना सौ प्रतिशत पैसा खर्च दिया था। अक्टूबर 29 तक, पिछले साल अक्टूबर 29 तक सारा पैसा इन्होंने खर्च दिया जो भी इसके इनकी स्कीम के अंदर अलॉट किया गया था। तो मतलब यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो ये रेड कलर वाले स्टेट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, इन्होंने एम जी नरेगा के अंदर जो अलग अलग पैसा इनके लिए अनाउंस किया गया था वो सारा पैसा खर्चा और पैसा यहाँ पर आउट हो चुका था, पैसा खत्म हो चुका था इन इनकी स्कीम के माध्यम से। तो यहाँ पर बोला गया कि अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी ये प्रॉब्लम अपने आप में बहुत ज़्यादा है। तो एम जी नरेगा के साथ दिक्कत क्या है, पहली दिक्कत तो यहाँ पर लो वेज रेट की है। लो वेज रेट की मतलब पहली दिक्कत तो ये देखने को मिलेगी, देखो बहुत सारे लोगों को अगर नौकरी मिलती है, ठीक है, जो कि बहुत मुश्किल से मिल पाती है एप्लीकेशन देने के बाद, अगर मिलती भी है तो उनको बहुत कम मतलब मजदूरी दी जाती है, बहुत कम पैसा दिया जाता है। अगर हम लोग नेशनल सैम्पल सर्वे ऑफिस के अकॉर्डिंग बात करें, 2017 का डेटा है जिसमें बताया गया था कि जो मेन है उनको यहाँ पर टू सिक्सटी फोर रुपीज़ दिए जा रहे हैं और विमेन को टू ज़ीरो फाइव रुपीज़ दिए जा रहे हैं। तो आप कह सकते हो डेली के हिसाब से ये वेज बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलेगा। तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया। देन उसके बाद बोला गया इनएडिक्वेट फाइनेंसिंग। मैंने जैसा आप लोगों को बताया कि देखो ये फंड तो मिल रहा है लेकिन बहुत मुश्किल से मिल रहा है और कभी-कभी तो तीन तीन चार चार महीने हो जाते हैं इस स्कीम से पैसा मिलता ही नहीं लोगों को। लोगों ने काम कर लिया, अब वो अपना पैसा मांगते हैं, ऑब्वियसली बात है, काम क्या है, अब यहाँ पर उनको उनका मजदूरी मिलनी चाहिए, लेकिन वो लंबे समय तक वो पैसा यहाँ पे आउट ही नहीं हो पाता इस स्कीम के माध्यम से। तो ये भी इशू देखने को मिलता है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं delay in payment of wages. लगभग आप कह सकते हो काफ़ी देरी हो जाती है, पंद्रह दिन हो जाते हैं, फिर उसके बाद और ज़्यादा बढ़ जाता है, फिर उसके बाद ये महीनों महीनों तक यहाँ पर इनके पास ये इनकी जो सैलरीज है वो नहीं पहुँच पाती हैं। यही मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। 2016 में सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया। इन्होंने बोला जो पेंडिंग वेज पेमेंट है एमजी नरेगा के अंदर, ये कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रीच है, हमारे संविधान के अगेंस्ट में जा रहा है और इसको हम लोग एक मॉडर्न फॉर्म ऑफ बैगर बोल सकते हैं। तो आपको इसको जल्द से जल्द इसको सही करना पड़ेगा और जो भी एक तरीके से पेंडिंग वेजेस है उसको पूरा करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद एमजी नरेगा के अंदर एक और बहुत बड़ी दिक्कत आती है, वो है पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की। पंचायती राज इंस्टीट्यूशन का बहुत कम रोल देखने को मिलेगा। अगर इनका रोल बढ़ा दिया जाए इसके अंदर तो चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। फिलहाल अभी यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये लोग सही से काम नहीं कर पाते, मतलब सही से इनका रोल एक इफिशिएंट मैनर में रोल देखने को मिलता नहीं है।
उसके बाद यहाँ पर मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया है कि देखो बहुत सारे मतलब कि जो काम है बहुत देरी से मिलता है, कभी-कभी काम मिलता भी नहीं है, रेगुलर बेसिस पर यहाँ पर काम चलता रहता है। तो ये भी अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है एम जी नरेगा के अंदर कि लोगों को पहली बात तो काम मिल नहीं रहा है, ठीक है। अगर काम मिल रहा है तो उसके बेसिस पर देखो होता क्या है, ये लोग एप्लीकेशन डालते हैं। अगर जिसको भी एम जी नरेगा के अंदर अप्लाई करना होता है वो यहाँ पर एप्लीकेशन डालता है, पंद्रह दिन के अंदर अंदर यहाँ पर उनके एप्लीकेशन को एक्सपेक्ट एक्सेप्ट किया जाता है। अगर एक्सेप्ट नहीं हुई तो फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि उनको कुछ ना कुछ अलाउंस देती है सरकार। तो ऐसी चीज़ें हम लोग देख पाते हैं एम जी नरेगा के अंदर फॉलो की जाती हैं। लेकिन हुआ क्या, दिक्कत क्या क्या आ रही है मैंने आपको बताया, वही दिक्कत यहाँ पर समझाई गई है जो कि मैंने आप लोगों को काफ़ी अच्छे से बता दी है, ठीक है। यहाँ पर एकदम टू द पॉइंट मैंने जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो निकाल के बता दिए कि कहाँ कहाँ पर आपको लॉस देखने को मिलेगा और किस प्रकार से यहाँ पर लॉस देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पर ये लोग बताते हैं, या खासकर आर्टिकल में ऑथर ने बोला है कि इसमें एक बहुत बड़ा जो एक तरीके से प्रॉब्लम है वो है कास्ट बेस्ड सेग्रीगेशन का। मतलब कास्ट के बेसिस पर, जाति के आधार पर भी वेज का पेमेंट होता है। जैसे कि S C S T workers हो गए, ठीक है, शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के वर्कर्स हो गए, इनको पहले पेमेंट दी जाती है, बोला जाता है इनकी पेमेंट पहले हम लोग करेंगे, ठीक है। तो पहली बात तो इनकी पेमेंट पहले करोगे तो क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं जो non S C S T workers हैं ये यहाँ पर पीछे रह जाते हैं, काफ़ी डिले हो जाता है इनके लिए। और ये जो non S C S T workers हैं, खासकर मध्य प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, वेस्ट बंगाल के अंदर, ये लोग बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं, फिर ये चीज़ हम लोग देख पाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद ये कहानी और ऐसी बढ़ती रहती है और यहाँ पर आप कह सकते हो कि आ, फिर क्या होता है, कभी-कभी जो एस सी एस टी है उनके पेमेंट में भी डिले हो जाता है। जब उनके पेमेंट में डिले हो जाता है तो आप कह सकते हो कि जो नॉन एस टी है तो उनको तो कभी पैसा मिलेगा, ये तो मतलब आगे की बात है। तो यही यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। फिर उसके बाद यहाँ पर ऑथर और क्या बोलती हैं, ऑथर यहाँ पर बोलती हैं कि ये तो मुद्दा था ही, पहले से ही पैसे की कमी थी और अभी जो बजट आया है बजट के अंदर एलोकेशन और ज़्यादा कम कर दिया है। तो मुद्दा यहाँ पर क्या है कि भाई जो एम जी नरेगा के अंदर पहले से ही काफ़ी हद तक कमी थी, दिवाली के टाइम पर हमने देखा अगर ट्रांजैक्शन वगैरह सारे पेंडिंग चल रहे थे, लेकिन अभी यहाँ पर जो कल बजट आया इस साल वाला, ठीक है, अब यहाँ पर कल बजट के अंदर हमने देखा कि इसके अंदर एलोकेशन और कम कर दिया है, बोला कि अब हम लोग यहाँ पर इसमें पैसा थोड़ा सा और कम देंगे। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है आने वाले टाइम पर, इसके ऊपर भी काफ़ी सारे एडिटोरियल्स आने वाले टाइम पर पब्लिश हो सकते हैं। आई होप आप लोगों को यहाँ पर यह पर्टिकुलर आर्टिकल काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है। बाकी मैंने बजट के रिगार्डिंग आप लोगों को बताया था, ठीक है, बजट के रिगार्डिंग जो भी मैंने फैक्ट्स बताए वो यहाँ पर The Hindu ने पूछे हैं, ठीक है। यहाँ पर बजट से पहले हलवा वगैरह बन के बढ़ता है, वही उसके बारे में ये यहाँ पर आप देख पाओगे मेंशन किया गया है। तो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने अभी कल बजट प्रेजेंट किया, उसके रिगार्डिंग कुछ क्विज तैयार किए गए हैं, ठीक है। इन क्विज के आप लोग अगर आंसर दे सकते हो तो कोशिश करना देने की, अदरवाइज कल The Hindu यहाँ पर खुद ये आंसर्स को प्रेजेंट करेगा। यहाँ पर बोला गया कि देखो जो यूनियन बजट है इसको पहले शाम पाँच बजे प्रेजेंट किया जाता था, ठीक है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था। तो उस समय कौन से फाइनेंस मिनिस्टर थे जिन्होंने यहाँ पर इस यूनियन बजट को प्रेजेंट किया था शाम पाँच बजे, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन बता सकते हो।
सर्च करने की कोशिश करना, ठीक है। इन क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कर लेना। The Hindu ने बेसिकली यहाँ पर ये सारे क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है। इसको एक बार देख सकते हो, पीडीएफ आप लोगों को मिल ही जाएगा। बाकी मैंने आपको बता दिया जो बजट है वो बोगेट वर्ड से आया है, बुगेट, ठीक है। बुगेट यहाँ पर एक फ्रेंच वर्ड है जहाँ से लिया गया है। पहले जो बजट है वो यहाँ पर ब्रीफ केस में आया करता था, लेकिन अब यहाँ पर बदल चुका है, वो भी यहाँ पर बातें बताई गई हैं। नाउ आगे चलते हैं, यहाँ पर हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को भी देखते हैं, उसका आंसर क्या है। क्वेश्चन पूछा गया था 2017 में पूछा गया था, mind of the makers of the constitution of India, ये कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, मतलब जो हमारे जिन्होंने संविधान बनाया है उनका माइंड कहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो इसका आंसर प्रियम्बल है, answer one is correct, the preamble, ठीक है। आंसर इज ए। जो हुआ क्या था मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताऊँ तो सर अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर, ठीक है, एक मेंबर हैं ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, इन्होंने बोला था the preamble to our constitution expresses what we had thought और ड्रीम्ड सो लॉन्ग। तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो भी बातें देखने को मिलेंगी वो कहीं ना कहीं आपको स्टार्टिंग में प्रियम्बल के अंदर देखने को मिल जाती हैं। आई होप आप लोगों को ये भी क्लियर हो चुका है। तो इसी के साथ हम लोगों ने अपने लेक्चर को प्रॉपरली समाप्त कर लिया है। मैंने आपको बजट के रिगार्डिंग काफ़ी सारी बातें बता दी हैं। हाँ, देख पाओगे जो मैंने बजट वाली सारी बातें बताई उसके बाद जो एडिटोरियल्स हैं बेसिकली वो भी यहाँ पर बजट के ऊपर ही दिए हुए हैं, इस वजह से मैंने डिस्कस नहीं किए हैं, ये आने वाले टाइम पर इसके ऊपर आते रहेंगे। तो अभी फिलहाल आपके पास बजट के रिगार्डिंग क्लैरिटी आ चुकी है, तो यहाँ पर वो आप लोग ध्यान रख सकते हो। देखो एडिटोरियल उसी के ऊपर है कि कहीं पर जैसे कि ये वाला आर्टिकल आप देख पाओगे, यहाँ पर ऑथर क्या लिखती हैं कि भाई सोशल सेक्टर के ऊपर ध्यान देना चाहिए था, सोशल सेक्टर के ऊपर बजट के ऊपर सोशल सेक्टर के ऊपर ध्यान दिया नहीं गया, ठीक है, किस किस चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं दिया गया, एजुकेशन, न्यूट्रिशन, हेल्थ के ऊपर ध्यान नहीं, <laughs> मतलब ये बातें मैंने आप लोगों को बता रखी थी, है ना, अभी स्टार्टिंग में भी बोला था। तो ऑथर यहाँ पर बहुत सारे एडिटोरियल्स ऐसी पब्लिश हो रहे हैं, कोई फेवर में लिखेगा, कोई यहाँ पर अगेंस्ट में लिखेगा, तो इसके ऊपर आने वाले टाइम पर आते रहेंगे आर्टिकल्स। तो आज तो फिलहाल बजट ही कवर करना, ठीक है, अभी आपके लिए कोई एडिटोरियल के अंदर कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट बातें नजर नहीं आएंगी, तो उसके लिए यहाँ पर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बजट यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और आने वाले टाइम पर जो भी चर्चा होती रहेगी उसको हम लोग डिस्कस करते रहेंगे। बाकी सारे एडिटोरियल्स के पॉइंट ऑफ व्यू मैं आप लोगों को कवर करवाता रहूँगा। फिलहाल अब मुझे नहीं लगता बजट के ऊपर दूसरा वीडियो बनाने का ज़रूरत है, इसी के अंदर मैंने आप लोगों को सारी बातें बता दी हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। अरे भाई आजा, न्यूज़पेपर कहाँ गया? मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।